आज इंडियन क्रिकेट टीम ने कमाल कर दिया है। टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को उसी की ज़मीन पर हराते हुए बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को दो एक से अपने नाम कर लिया और इसके साथ ही टीम इंडिया ने इतिहास रच दिया। ये जीत इसलिए भी स्पेशल थी क्योंकि इस दौरान टीम इंडिया में आधे से ज़्यादा प्लेयर पहली बार टेस्ट क्रिकेट खेल रहे थे। वहीं टीम के ज़्यादातर क्रिकेटर्स चोटिल भी थे, लेकिन इन सारी मुसीबतों को पार करते हुए ये सीरीज़ इंडिया ने अपने नाम कर ली। अब जीत इतनी ग्रैंड है तो बधाइयाँ तो मिलेगी ही। टीम की इस ऐतिहासिक जीत पर हर फील्ड के लोगों ने टीम इंडिया को बधाई दी, फिर चाहे वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हो या फिर गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई या फिर हमारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़। ऐसे में टेलीविज़न सेलिब्रिटीज़ कहाँ पीछे रहने वाले थे। Television actors Sidharth Shukla, Surbhi Jyoti, Nakuul Mehta, Ashish Sharma और nikita dutta ने टीम इंडिया को उनकी इस ऐतिहासिक जीत पर बधाई दी। एक्टर Sidharth Shukla ने टीम इंडिया को बधाई देते हुए लिखा, अनफॉर्चुनेटली मैं मैच नहीं देख सका, लेकिन मैं बहुत प्राउड फील कर रहा हूँ टीम इंडिया की इस जीत पर। हैट्स ऑफ अजिंक्य रहाणे, जिन्होंने अपनी शानदार कप्तानी में इंडिया को ये जीत दिलाई है। एक्ट्रेस Surbhi Jyoti ने ट्वीट करते हुए लिखा, ट्वीट करो, congratulations team India, what a win. Actor Ashish Sharma ने ट्वीट करते हुए लिखा, क्या शानदार जीत थी टीम इंडिया, छाती चौड़ी मोमेंट। तो वहीं Nakuul Mehta के तो खुशी के आंसू तक निकल आए। नकुल ने अपनी ट्वीट में लिखा, greatest ever victory, straight tears of joy. Nakul के बाद एक दूजे के वास्ते एक्ट्रेस nikita dutta ने लिखा, हमने आज इतिहास बना दिया, what a win India. मेरा मन कर रहा है कि मैं लाउड स्पीकर पे चिल्लाऊं। चेतेश्वर पुजारा, सुंदर वॉशिंगटन, शुभमन गिल, शार्दुल ठाकुर और मोहम्मद सिराज, आप लोग हीरो हैं। सिद्धार्थ, निकिता, नकुल और आशीष के अलावा एक्टर aamir ali, alekh sangal और anup soni ने भी ट्वीट करके टीम इंडिया को इस ऐतिहासिक जीत के लिए ढेरों बधाइयाँ दी।